Hello dear learners, welcome to the session. तो जैसा कि आपको पता है कि ये हम लोगों का जो टी टाइम सेक्शन होता है, इसमें हम लोग अपनी कुछ टेन मिनट्स की एक क्लास करते हैं। सो इसी के सापेक्ष शुरू करते हैं आज के अपने कुछ जुड़े हुए विज्ञान से जुड़े हुए कुछ प्रश्न, जो कि आपके ना सिर्फ डीएलएड बीएड अपितु आपके यूपी टेट तथा सीटेट और स्टेट टेट के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो एक बार फटाफट से सेशन को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। रोज रात्रि आठ बजे आपके लिए ये सेशन लाया जाता है, ठीक है। तो इसी के साथ में शुरू करते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। लाल रक्त कणिकाएं या जिन्हें आप आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स कहते हैं, इनका निर्माण कहाँ होता है, अर्थात ये कहाँ बनती हैं? अस्थि मज्जा में बनती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, लाल रक्त कणिकाएं इनका जीवन काल क्या होता है, यानी जो आरबीसी रेड ब्लड कार्पसल्स, बहुत लोग पूछते हैं कि मैम आरबीसी का फुल फॉर्म, तो कुछ बच्चे बताते हैं मैम रेड ब्लड सेल्स, तो उनको मैं बता दूं red blood corpuscles is the correct, okay. तो <clears throat> इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, 120 दिन का होता है। श्वेत रक्त कणिकाओं की यदि बात की जाए, व्हाइट ब्लड सेल्स की बात की जाए, तो इनका जीवन काल एक से चार दिन का होता है। White red blood sorry white blood cell जो आपकी श्वेत रक्त कणिकाएं हैं, इनको और क्या कहा जाता है, तो इनको ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है, है ना। ये क्वेश्चन एज इट इज आपसे पूछे जाएंगे। ये एक तरीके का मैं आपको क्विक रिवीजन करवा रही हूँ, सो ये क्लासेस भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो फटाफट से तैयार हो जाइए कंप्लीट करने के लिए। लाल रक्त कण यानी रेड ब्लड सेल्स को और क्या कहा जाता है, तो इरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है। याद रखिएगा डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट क्या कहा गया, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट कहा जाता है। और आरबीसी की यदि आप बात करें तो इनको क्या कहा जाता है, इरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट, शरीर का ताप नियंत्रक होता है, क्या होता है, कौन सी ग्लैंड यानी कौन सी ग्रंथि, तो बात करेंगे यदि ग्रंथि की तो इट्स हाइपोथैलेमस ग्लैंड। मनुष्य ह्यूमन की सर्वदाता रक्त समूह कौन सा होता है, तो यूनिवर्सल डोनर की यदि बात की जाए तो ओ होता है, और यूनिवर्सल एक्सेप्टर की यदि बात की जाए तो ए बी होता है। यूनिवर्सल डोनर का मतलब है कि जो ओ वाला, जिनका ओ ब्लड ग्रुप होता है, वो ए वाले को, बी वाले को, ए बी वाले को और ओ वाले को, सबको अपना ब्लड डोनेट कर सकते हैं। हम्म और यदि यूनिवर्सल एक्सेप्टर की बात की जाए तो ये ए बी वाला ए, ए से भी ले सकता है, बी से भी ले सकता है, ओ से भी ले सकता है, और ए बी वाला खुद ए बी से तो ले ही सकता है, इसलिए इसको यूनिवर्सल एक्सेप्टर कहा गया है। ब्लड प्रेशर के यंत्र को क्या कहा जाता है, तो स्फिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। ब्लड बैंक क्या कहलाता है आपका, स्प्लीन यानी प्लीहा जो है वो आपका क्या कहलाता है, ब्लड बैंक कहलाता है। भोजन का पाचन प्रारंभ कहाँ से होता है, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो बहुत बच्चे पेट या आ, कुछ गला या ऐसे करके चीज़ें लगाए जाते हैं, तो उनको मैं बता दूं कि भोजन का पाचन आपका मुख से ही प्रारंभ हो जाता है। जब आप भोजन का आप कह सकते हैं पहला कौर मुंह में डालते हैं तो आपकी जो सलाइवा होती है उसमें एक एंजाइम होता है टाइलिन एंजाइम, है ना, वहीं से ये आपका क्या होता है, पाचन प्रारंभ हो जाता है। पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है, तो छोटी आंत में होता है। पित्त यानी बाइल जो स्रावित होता है वो कहाँ से होता है, तो लीवर के द्वारा स्रावित होता है।
उसके बाद में देखिए विटामिन ए कहाँ संचित होता है? तो आपका यकृत यानी लीवर में संचित होता है। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यानी लार्जेस्ट ग्लैंड क्या है? तो लीवर है आपकी। नेक्स्ट पॉइंट, सबसे छोटी ग्रंथि यानी स्मॉल ग्लैंड या जिसे आप मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी आपसे बहुत बार पूछा जाता है कि मास्टर ग्लैंड किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड कहते हैं। मनुष्य में पसलियां यानी रिब्स की संख्या कितनी होती है? तो बारह जोड़ी होती है। शरीर में हड्डियां यानी बोन्स की संख्या कितनी होती है? तो दो सौ छः होती है। होप्स हो कि ये क्वेश्चन आपको पहले भी आते होंगे, लेकिन अगर आप ये क्लास देख रहे हैं तो it means कि आपका रिवीजन भी होता जा रहा है। शरीर में मांसपेशियों यानी मसल्स की कुल संख्या कितनी होती है? तो सिक्स थ्री नाइन। अब कैसे याद रखेंगे? थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन। आ गई बात समझ में? थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री थ्री ज़ा नाइन, ऐसे याद रख सकते हैं। सिक्स थ्री नाइन। सलाइवा में पाया जाने वाला एंजाइम क्या कहलाता है? टाइलिन एंजाइम। अभी मैंने इसका नाम ऊपर लिया भी था। लिंग निर्धारण कहाँ से होता है? तो याद रखिए पुरुष क्रोमोसोम यानी मेन क्रोमोसोम से लिंग निर्धारण होता है। मनुष्य का हृदय जो होता है चार कोष्ठीय होता है, अर्थात चार चैम्बर में डिवाइड होता है। मनुष्य का हृदय जो होता है वो आप ये वाला हृदय ना समझिएगा कि जो आप लोग व्हाट्सएप पे ये देखते हैं ना, ये वाला है ना, एक ऐसे करके ये वाला, ये दिल के अर्थात ये हार्ट का शेप नहीं होता है। तो देखिए करेक्ट कैसे मानते हैं आप चार कोष्ठीय कौन कौन से होते हैं? तो पहले समझो शेप क्या होता है। शेप होता है मुट्ठी नुमा, मुट्ठी नुमा शेप होता है आपके हार्ट का। और इसके जो चार चैम्बर होते हैं उसमें एक होता है आपका right auricle, right ventricle, left auricle, left ventricle. आई समझ में? आई बात समझ? दायां अलिंद, बायां अलिंद और उसके बाद में दायां निलय और बायां निलय बोलते हैं, ठीक है। It's right auricle, right ventricle and left auricle, left ventricle. आई बात समझ? उसके बाद में <coughs> देखिए शरीर में गुणसूत्रों की संख्या यानी क्रोमोसोम्स की संख्या पाई जाती है छियालीस। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है यानी लार्जेस्ट ऑर्गन आपका क्या होता है? स्किन, त्वचा। और शरीर की सबसे बड़ी कोशिका आपकी होती है तंत्रिका तंत्र। हम्म, यहीं से करेंगे हम अपने आज के इस टी टाइम सेशन को एंड। बाकी के बचे हुए प्रश्न मैं आपको कल रात्रि आठ बजे करवाऊंगी, ठीक है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। ये एक तरीके का आपका पाँच मिनट का क्विक रिवीजन होता है यहाँ पे। और उसके बाद में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ना प्रेस करना ना भूलिएगा। यदि आपने अभी तक ऐप को इंस्टॉल नहीं किया तो आप फटाफट से M A N I S H A C A D E M Y app को इंस्टॉल करना ना भूलिएगा। और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। एक क्लास आपकी सुबह दस बजे, एक क्लास आपकी शाम को सात बजे और एक क्लास आपकी शाम को पाँच बजे भी चलती है, तो इन क्लासेस में आना ना भूलिएगा। धन्यवाद। यदि आपको ऐसे क्विक रिवीजन वाले सेशन चाहिए रोज तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा कि मैम ऐसे सेशन रोज लेकर के आइए। सो मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।